यहाँ पर ये अंकल है और ये यहाँ पर कान्हा जी को देखना है, ये ऊँट कैसे यहाँ पर किस करेगा कान्हा जी को। ये कान्हा जी को किस करता है है ना? कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा।
बोलो राधे राधे।
राधे राधे। बहुत अच्छा लगा।
और अभी हम कहाँ पर हैं?
गोगा मेडी।
गोगा मेडी। ये ऊँट है और ये कान्हा जी को किस करता है। ये हमारे तीन तीन लड्डू गोपाल है यहाँ पर। हमने बहुत ज़्यादा एंजॉयमेंट।
हिंदू संस्कृति की पहचान ओम Doriya Vlog सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाना ना भूलें।
तो प्रस्तुत मैं यहाँ गोगामेडी की धरती की भूमि पर आ चुका हूँ। जैसा आप देख पा रहे हैं ये देवभूमि है गोगामेडी की। और ये जो आप बड़े से हाथों में विशाल शंख देख पा रहे हैं, ये एक संगीत का एक ऐसा साज है जिसमें से सकारात्मक शक्ति ऊर्जा होती है और वो ध्वनि हमें सुनाई देती है। जी हाँ, ये माँ सरस्वती का हाथ है जिसके हाथ में शंख है और ये रास्ता जाता है गोरख टीले की ओर। अभी हम आए हैं गोरख टीले की ओर। अभी हम बात करेंगे इस चमत्कारी पेड़ की। जानना चाहेंगे इस चमत्कारी पेड़ का रहस्य। जी हाँ दोस्तों, ये वही चमत्कारी पेड़ है जिसमें मन्नत के धागे बांधे जाते हैं। मैं आपको इसके बारे में थोड़ा विस्तार में बताता हूँ ये है क्या। एक्चुअल में हुआ क्या था ना दोस्तों, जब गोगा जी महाराज पाताल लोक में गए थे गूगल धूप लेने। जी हाँ, मैं उसी गूगल धूप की बात कर रहा हूँ जो समुद्र मंथन में से निकली थी और जिसका जन्म हुआ था गोगा झारवीर का। गोगा टीले पे हम यहाँ दर्शन करने के बाद चलेंगे गोगा झारवीर जी के, लेकिन यहाँ पर हमने देखा ये वही पेड़ है जिसमें अपनी कोख के अंदर छुपाया गया था। तो इनको अपनी माँ माना गया गोगा जी झारवीर की। और अभी हम धूना लगाएंगे, धूने की ओर प्रस्थान करेंगे, फिर हम मंदिर के अंदर चलेंगे। चलो आपको करीब से दिखाता हूँ। और मेरे पास ये चिमटा है, यहाँ पर इसको हम कहते हैं बाबा आते हैं तो बाबा इसकी सवारी पे रहते हैं। और देख सकते हैं आप ये मन्नत का पेड़, बहुत सारे धागे जो हैं इस पेड़ पे बंधे हुए हैं। ये धागे जो होते हैं हम अपने गले में डाल के लेके आते हैं अपने घर से। और गोगामेडी एक ऐसी देवभूमि है जहाँ पर देवताओं ने अपना जन्म स्थान स्वीकार करा। मुझे गर्व है कि मैं राजस्थान से हूँ। यदि आप भी राजस्थान से हैं तो सब्सक्राइब करे बिना मत जाना और बोलो जय गोगा झारपीर, जय हो गोगा मेडी की। यहाँ पर अभी हमने सभी बंदोबस्त कर लिया है। अभी हम चलेंगे अपना धूना आरंभ करेंगे। और धूना आरंभ करने के लिए जैसा मैंने आपको कहा था, कोई भी धूना हो, ये हमारे साथ में कुछ हमारे परिवार के सदस्य आए थे और अभी हमने यहाँ पर धूना आरंभ करना कर दिया है यहाँ पर। और जैसे हम धूना कर रहे हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि धूने की जो सही विधि है वो सही विधियों को हम यहाँ पर अपने साथ प्रस्तुत करेंगे। जैसे हमने यहाँ से स्थान को धोया, फिर स्थान के पास यहाँ पर पूजा करी और पूजा का जो पूरा स्थान था वो पवित्र था और जो आसपास के जो लोग थे वो सब धूने की ओर आकर्षित हो रहे थे। क्योंकि जो धूना होता है दोस्तों वो गुरु गोरखनाथ जी का धूना होता है और गुरु गोरखनाथ जी का धूना एक ऐसा मात्र धूना है जो त्रिलोक भारती जी के भी उपस्थित है। जी हाँ, ये धूना आप कहीं भी लगा सकते हैं क्योंकि गुरु गोरखनाथ जी का धूना शमशान भूमि की स्थिति से होता है। और ये जो सुगंध होती है इसके अंदर हम क्या क्या सामग्री डालते हैं, इसमें सभी हवन सामग्री डलती है, छप्पन भोग डलता है। और अभी हम यहाँ से अपने घर से सारा सामान यहाँ पूजा का लेके आए थे। अभी बस हम पूजा कर रहे हैं और मंत्रों का जाप करेंगे। हमारे साथ आप मंत्रों के जाप में सहयोग करें।
ॐ त्र्यम्बकं ॐ यजा
सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनां मृत्यो मोक्षाय अमामृताम्। ॐ स्वाहा ॐ स्वाहा ॐ स्वाहा। अभी हमारा धूना आरंभ हो चुका है दोस्तों, और आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर सारी व्यवस्था कर ली है और धूना चलता रहेगा हमारा, क्योंकि पूजा के बाद ही हम मंदिर में प्रवेश करेंगे। ऐसा माना जाता है जब गुरु गोरखनाथ जी अपने गोरख टीले से, जी हाँ दोस्तों, ये वही स्थान है गोगा मेडी जहाँ पर गोगा झारपीर ने जन्म लिया था। अब मैं आपको कहानी सुनाता हूँ गोगा झारपीर का जन्म कैसे हुआ। ये कहानी है कई सदियों पुरानी, जब दोस्तों गुरु गोरखनाथ जी समुद्र मंथन से निकली हुई गूगल धूप को लेने के लिए नागलोक में गए, तब नागलोक में गूगल धूप को देने से मना कर दिया गया, तो गुरु गोरखनाथ जी ने उस धूप को छल से अपना लिया। अब नाग देवता क्रोधित होकर गुरु गोरखनाथ जी के पीछे गए, परंतु गुरु गोरखनाथ जी ने उसी गूगल धूप को एक बरगद के पेड़ में छुपा दिया और बरगद के पेड़ से कहा, ए धरती माँ, कृपया करके इस योगदान में जिस गूगल धूप से गोगा झारवीर का जन्म होने वाला है, उस धूप को कृपया करके अपने पेट में छुपा ले। परंतु छल माता ने इसको अपने पेट में छुपा कर कहा, हे योगी गुरु गोरखनाथ, आप तो जगत कल्याणी हैं, कृपया बस आप मुझे आदेश दे। जैसे ही गुरु गोरखनाथ जी ने अपना आदेश दिया, वैसे ही बरगद के पेड़ ने उसको अपने भीतर समा लिया और उसी समय नागराज दौड़ते हुए क्रोधित होकर आए और गुरु गोरखनाथ जी से कहा, हे योगी, तुम छल से वहाँ से मुझसे जो गूगल लेके आए हो वो मुझे लौटा दो। परंतु वहीं गुरु गोरखनाथ जी ने कहा, हे नागराज, मेरे पास कोई गूगल नहीं है, चाहे तो आप मेरी तलाशी ले ले, और आप वह भी खुद इतने विद्यमान हैं कि आप तो 10 किलोमीटर दूर से ही उसकी सुगंध ले सकते हैं, तो आप ये लालचन कैसे लगा सकते हैं कि मेरे पास ये गूगल धूप है। वैसे ही नागराज वहाँ से तलाशी लेकर पाताल लोक की ओर प्रस्थान कर गए। अब गुरु गोरखनाथ जी ने धरती माँ और उस बरगद के पेड़ से कहा, हे पेड़ माता, हे वृक्ष माता, कृपया करके मुझे मेरी गूगल धूप दे। परंतु वहाँ पर जो बरगद का पेड़ था उसने गुरु गोरखनाथ जी को एक वरदान मांगा कि मैं ये आपको गूगल धूप दे दूंगी, परंतु इससे मुझे क्या लाभ होगा। उसी दिन उसी प्रकार से गुरु गोरखनाथ जी ने कहा, ठीक है, आप चाहती हैं कि मैं आपको एक वचन दूं। जैसे ही बरगद के पेड़ ने वचन मांगा, उसने कहा, हे योगी गुरु गोरखनाथ, मैंने इस गूगल धूप को अपनी कोख में समाया है। मैं चाहती हूँ कि सृष्टि में मुझे भी सम्मान मिले। तभी गुरु गोरखनाथ जी ने उन्हें वरदान दिया, ठीक है, मैं आपको वरदान देता हूँ, जब भी गोगा झारवीर की पूजा की जाएगी उससे पहले आपकी पूजा संपन्न की जाएगी। जी हाँ मित्रों, हमारा यही उद्देश्य था। धूना यहाँ पर क्यों लगाया जाता है, मैं आपको अभी तक बता रहा था धूना क्यों लगाया जाता है। धूना इसीलिए लगाया जाता है और गोगा झारवीर की मान्यता इसीलिए होती है कि इस बरगद के पेड़ के नीचे हम यहाँ पर पूजा कर रहे हैं, क्योंकि यह वृक्ष माँ है। ओम त्र्यंबकम ओम यजा सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव वन्दनां मृत्यो मोक्षय अमामृताम्। ओम नमः शिवाय। अभी हम ले आए हैं आपको गोरख टीले के मंदिर में। जी हाँ दोस्तों, ये मंदिर है गुरु गोरखनाथ जी का। आप देख सकते हैं यहाँ पर बड़े से महादेव की एक प्रतिभा बनी हुई है, जिस पे यहाँ के भगत जी की फोटो भी है। यहाँ पर श्री श्री 1008 बलि योगीनाथ जी। जी हाँ दोस्तों, आप ये बोर्ड देख सकते हैं। अब हम चलेंगे मंदिर के अंदर। जैसे ही हम मंदिर भवन के अंदर जाते हैं, अंदर से धुने की खुशबू आती है। हमारे सामने जो है सिद्ध चौरासी नाथ है। मंदिर भवन के अंदर है जो है, इसमें मुझे एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा वो लगी दोस्तों, क्योंकि मंदिर के अंदर कैमरा अलाउ नहीं था, इसलिए मैं आपको साफ दृश्य नहीं दिखा पा रहा। आप सामने देख पा रहे हैं, सामने माँ काली की प्रतिभा है, उनके साथ में भैरू बाबा हैं और उनके बगल में आप देख सकते हैं एक देवता स्थान और है, जिनको हम यहाँ पर गुरु गोरखनाथ जी कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, गुरु गोरखनाथ जी, माँ काली और भैरू बाबा, इन तीनों की प्रतिभा साथ में है। और इनके बगल में जो है श्री कान्हा जी का मंदिर है और उनके ठीक बगल में जो है दोस्तों आपको गुरु गोरखनाथ जी का दूना आरंभ दिख जाएगा। मैं चाहता हूँ ये जो आप व्यू, आप दृश्य कैमरे से देख रहे हैं, ये आप कैमरे से ना देखकर आप सीधा गोगा मेडी और गोगा टीले पे ही प्रस्थान करें, क्योंकि जो आंखों देखा होता है वही दर्शन सच्चा होता है। फिर भी हमने कोशिश करी आपको यहाँ तक लेके आने की। आप देखना, यहाँ पर मैं आपको और करीब से दिखाऊंगा। यहाँ पर ये शिव दरबार है, यहाँ पर भोले बाबा है, उनके साथ में पार्वती है, पूरा शिव परिवार है। और शिव परिवार के बगल में आप देख सकते हैं यहाँ से एक पतला सा पतली सी गली जा रही है और इसके ठीक सामने है गुरु गोरखनाथ जी का धूना। चलो अब मैं दिखाता हूँ आपको चौरासी नाथ। जी हाँ दोस्तों, ये एक फ़ोटो है जो मैंने एक साफ ली थी और ये गुरु गोरखनाथ जी है। अब हम चलेंगे कुंड की ओर। कुंड ये यहाँ पर बहुत टाइम से बंद पड़ा था, अभी यहाँ पर पानी भरा हुआ है और पीछे का जो पूरा कुंड है वो सूखा हुआ है दोस्तों। ये जो पानी है ये नीचे धरती में से मशीन के द्वारा निकाला गया है। सिर्फ यहाँ का ये एक ही कुंड भरा हुआ है और इसका आप दृश्य देख सकते हैं कि यहाँ पर कितना साफ है और स्वच्छ है। आप यहाँ पर आ सकते हैं, नहा सकते हैं। इसके बाद हम चलेंगे कहाँ पर दोस्तों, गोरख टीले के बाद एक ही स्थान बसता है हमारे पास, गोगा जी के। जी हाँ दोस्तों, अब हम चलेंगे गोगामेडी की ओर। चलो आपसे अलविदा लेना चाहूँगा इस वीडियो में। ये वीडियो हो बहुत लंबी हो चुकी है। जय बाबा की कमेंट बॉक्स में अपना ना भूले। अभी हम आगे चलेंगे, आपसे आगे मिलता हूँ, तब तक के लिए अलविदा।